ते जोड़ा बदल आपना जे विचारों छे आपना जे अनुभावों छे ते आपे श्रायर कर्या ते बदल खुब-खुबा भाद एक एक जिवन निक्षान अने एना स्थरीर ने एमने आ देश माटे आ देश ना लोको माटे स्थमर्पित करीने गसी नाग्यू छे त्यारे एमना माटे बारत नतना एवड ए जरूर एमने मलवा पात्र चे एना यह अधिकारी चे अधरनी प्यदान मंत्री नरे नमोधी साहबे एमने भारत अतनों किताब आपी ने एमनों जीवन पन दन्य करियो पड़ हमनी कदर करी चे काहिं समस्याव बनती अतल जी अध्वानी जी दोडी जता अने देश माटे तेवो कांग करता लोकसाई बचावा माटे पन कटो कटी मा ए अधर मेना एने कारावास भोईगो बेंगलोर थी एमनी धर्पकरते ती अने लोकसाई माटे तो लेडा अने त्यार पची जे जनता पाइटी बनी मुराजी बैनी जनता सरकार बनी एमा पन अध्वानी जी न अटल जी नो बहु मोटो फाड़ होतो अने त्यार पच्छी जारे भारतिये जनता पाइटी उगनी सो एसी मा बनी एमा पन अध्वानी जी अने अटल जी नो खुब मोटो रोल रहो एमने जे राम रत्यात्रा, रामसिला पुजन और अयोध्यामा राम मंदीर, सोगंध राम के खाते हैं मंदीर वहीं बनाएंगे, अब वात लेने ते वो देशा कमा परिब्रमन के रूँ, और भारतिय जंता पार्टी, अजे दुन्या नी विश्वनी सोथी मोटी पार्टी बनी, इमा पन अ बहुत खुशी है, और हम सब को खुशी है, कि अड़वानी जी जो सांस्कितिक राष्टवाद के एक बहुत बड़े युद्धा हैं, और जिन्होंने की तमाम संकट के समय, कंटक के समय, तमाम समस्याओं के समय, और तमाम परेशानियों के को छिलते हुए, और देश में सा सेक्रेटी के रूप में, उसके लावा जो है, वो जब वो डिप्टी प्रामिस्टर थे, तो उस समय भी सुचना परसान मंतराले में उनके साथ काम करने का मौका मिला, वो जो शक्सियत है अडवानी जी की, वो शक्सियत पूरे देश के लिए सबक और संदेश रही है, और वो खास्तोर से उन लोगों के लिए जो इस वक्त आज भी जो है, वो सामंती सियासत के सूत्रधार बने हुए है। जे भारत ने आगळवधारों माटे एमने पोताना समगर जीवन लगावी दिदू।